Dear students, good evening, welcome to SONA Educational channel. आइए शुरू करते हैं आज का दूसरा अध्याय। क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं? इससे पहले हमने पढ़ा ठोस, द्रव और गैस की अवस्था। के बाद एक अवस्था और होती है जिसे प्लाज्मा अवस्था कहते हैं। उसके बाद बोस आइंस्टाइन अवस्था होती है। यदि गैस की बात करें, ठोस, द्रव और गैस की, तो ये इसकी भौतिक अवस्थाएँ हैं पदार्थ की। ये पदार्थ की तीन अवस्थाएँ हैं, ठोस, द्रव और गैस। लेकिन पदार्थ मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, एक शुद्ध पदार्थ और दूसरा मिश्रित पदार्थ। यदि शुद्ध पदार्थ की बात करें तो ये दो प्रकार के होते हैं, तत्व और यौगिक। यौगिक स्थिर अनुपातों का नियम फॉलो करता है। यदि मिश्रण की बात करें तो मिश्रण भी दो प्रकार के होते हैं, समांगी मिश्रण, विषमांगी मिश्रण। और मिश्रण को पृथक करने के तरीकों की बात करें, आइए देखते हैं मिश्रण को पृथक करने के तरीके। देखिए, मिश्रण को पृथक करने के तरीके हम वाष्पीकरण के द्वारा मिश्रण को पृथक कर सकते हैं, अपकेंद्रीकरण विधि के द्वारा हम मिश्रण को पृथक कर सकते हैं, पृथक्करण कीप द्वारा भी हम मिश्रण को पृथक कर सकते हैं, ऊर्ध्वपातन विधि द्वारा भी हम मिश्रण को पृथक कर सकते हैं, क्रोमेटोग्राफी के द्वारा हम मिश्रण को पृथक कर सकते हैं और आसवन विधि के द्वारा भी यह पूर्ण हो जाएगा। क्रिस्टलीकरण विधि के द्वारा भी हम मिश्रण को पृथक कर सकते हैं और छानन विधि आमतौर पर प्रयोग लाई जाती है। चुंबकीय पृथक्करण के द्वारा भी हम मिश्रण को पृथक कर सकते हैं, फटकन विधि के द्वारा भी हम इसे प्रयोग कर सकते हैं और लास्ट हमारा क्रोमेटोग्राफी, तो क्रोमेटोग्राफी के द्वारा भी हम इसे पृथक कर सकते हैं। आइए शुरू करते हैं इस टॉपिक को। इसमें शुद्ध होते हैं, हमारा अध्याय का नाम है कि सभी पदार्थ शुद्ध क्या शुद्ध होते हैं? जी नहीं, यदि हम बात करें सभी पदार्थ शुद्ध नहीं होते। इसका कारण पहले पॉइंट से शुरू करते हैं। देखिए, शुद्ध शब्द का अर्थ होता है प्योर, जिसमें कोई भी मिलावट ना हो, जो बिल्कुल शुद्ध हो। लेकिन यदि हम वैज्ञानिक भाषा में सभी वस्तुएँ विभिन्न पदार्थों के मिश्रण से मिलकर बनी रहती हैं तो इसका अर्थ हुआ कि ये शुद्ध नहीं है। उदाहरण के लिए चाहे वो आपके घर में आने वाला दूध हो, जल हो, वसा हो, प्रोटीन हो, कोई भी चीज़ हो, तो वह अशुद्ध रूप में है। क्यों? क्योंकि वह दो या दो से अधिक पदार्थों से मिलकर बना हुआ है।
यदि हम शुद्ध पदार्थ की बात करें, शुद्ध पदार्थ से तात्पर्य उस पदार्थ में मौजूद सभी कण समान रासायनिक प्रकृति के होने चाहिए। एक शुद्ध पदार्थ एक ही प्रकार के कणों से मिला हुआ बना होना चाहिए। दूसरा टॉपिक है हमारा मिश्रण। मिश्रण की बात करें तो मिश्रण वे पदार्थ जो दो या दो से अधिक तत्वों के या यौगिकों के संयोग से बनते हैं, उसे मिश्रण कहते हैं। उदाहरण के लिए वायु और जैसे विभिन्न प्रकार की गैसें इसमें घुली रहती है, oxygen, carbon dioxide, nitrogen, argon और जलवाष्प, ये सारे मिश्रण के एग्जाम्पल हैं। मुख्यतः मिश्रण दो प्रकार के होते हैं, एक समांगी मिश्रण और दूसरा विषमांगी मिश्रण। समांगी मिश्रण को होमोजीनस मिक्सचर कहा जाता है और विषमांगी मिश्रण को हेट्रोजीनस मिश्रण कहा जाता है। यदि हम समांगी मिश्रण की बात करें तो समांगी मिश्रण वे मिश्रण जिनके पदार्थ परस्पर मिल एक दूसरे से पूर्ण रूप से घुलित होते हैं या एक दूसरे में पूर्ण रूप से मिक्स हो जाते हैं, उसे हम समांगी मिश्रण कहते हैं। उदाहरण के लिए जल के विलयन में शर्करा का घुलना, जल के विलयन में चीनी का घुलना, जल के विलयन में नमक का घुलना, ये समांगी मिश्रण का उदाहरण हो सकता है। और यदि हम विषमांगी मिश्रण की बात करें तो वे मिश्रण जिनमें पदार्थ पृथक पृथक रहते हैं और एक पदार्थ छोटे कणों या छोटे छोटे बूंदों अथवा बुलबुलों के रूप में दूसरे पदार्थ में फैल जाते हैं, उसे हम विषमांगी मिश्रण कहते हैं। विषमांगी मिश्रण में उनके पूरे द्रव्यमान में एक साथ संकट नहीं होता। उदाहरण के लिए चीनी और रेत का मिश्रण, कंकड़ और पानी का मिश्रण। तो इस प्रकार से ये मिश्रण हमारे विषमांगी मिश्रण कहलाते हैं। आइए चलते हैं अगले टॉपिक में। अगला टॉपिक सॉल्यूशन, जिसे हम विलयन कहते हैं। विलयन दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण विलयन कहलाता है। उदाहरण के लिए नींबू का जल, नींबू और जल का सॉल्यूशन, सोडा और जल का सॉल्यूशन, ये सारे एग्जाम्पल इसमें हम ऐड कर सकते हैं। मुख्यतः जो विलयन है वो विलेय और विलायक दो प्रकार के होते हैं। विलेय वे पदार्थ जो जल में पूर्ण रूप से घुलित होते हैं उसे विलेय कहते हैं, और वे पदार्थ जो दो या दो से अधिक पदार्थों में या कहें विलयन का वह घटक जो दूसरे घटक को विलयन में मिलाता है, उसे हम विलायक कहते हैं। विलयन मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, सॉल्यूट और solvent, विलेय और विलायक। विलेय घुलनशील पदार्थ होते हैं, विलायक पदार्थ जिसमें वह घुलता है। यदि विलेय की बात करें तो विलेय में हमारी चीनी आ सकती है और यदि हम विलायक की बात करें तो उसमें घुलने वाला पदार्थ, जैसे यदि हम चीनी और पानी के सॉल्यूशन की बात करें तो चीनी हमारी उसमें विलेय हो जाएगी और पानी हमारा उसमें solvent हो जाएगा, विलायक हो जाएगा। मिश्रण, यदि हम इस मिक्सचर की बात करें तो मिक्सचर के आगे जो हमारा विलयन आता है यह दो या दो से अधिक मिक्सचर से मिलकर बना होता है। तो विलयन के प्रकार की बात करें तो विलयन solution, there are three types, true solution, colloidal solution, suspension solution. पहला वास्तविक विलयन, कोलाइडल विलयन, निलंबन। वास्तविक विलयन की बात करें तो विलेय कण आकार में बहुत छोटे होते हैं, दस की घात ऋण नौ मीटर छोटे होते हैं। और यदि हम कोलाइडी विलयन की बात करें तो विलायक के कण का आकार वास्तविक से बड़ा किंतु निलंबन से छोटा होता है, अर्थात दस की घात ऋण नौ से दस की घात ऋण छः मीटर के आसपास होता है। और यदि हम निलंबन की बात करें तो इसके कणों का आकार बहुत बड़ा होता है, फॉर एग्जांपल टेन की पावर ऋण छः मीटर तक होता है। यदि हम इसके दूसरे टॉपिक की बात करें, तथ्य की बात करें, तो विलेय कण नंगी आँखों द्वारा नहीं देखे जाते। नग्न आँखों से हम वास्तविक विलयन को नहीं देख सकते, इसके लिए हमें माइक्रोस्कोप की आवश्यकता पड़ेगी। कोलाइडी विलयन कणों को नग्न आँखों से नहीं देखा जा सकता, इसके लिए भी हमें माइक्रोस्कोप की आवश्यकता पड़ेगी, सूक्ष्मदर्शी की आवश्यकता पड़ेगी। निलंबन, जी हाँ, सस्पेंशन सॉल्यूशन को नग्न आँखों से आसानी से देखा जा सकता है, इसके लिए कोई सूक्ष्मदर्शी की आवश्यकता नहीं होती। वास्तविक विलयन समांगी मिश्रण कहलाते हैं, कोलॉइडी विलयन समांगी मिश्रण दिखाई देते हैं परंतु ये विषमांगी मिश्रण होते हैं। और यदि निलंबन की बात करें ये विषमांगी मिश्रण होते हैं। वास्तविक विलयन, अगर इसकी विधि की बात करें तो इसे छनन विधि द्वारा इन कणों को पृथक नहीं किया जा सकता। और यदि कोलाइडी विलयन की बात करें तो ये पृथक नहीं कर सकते। यदि निलंबन की बात करें तो इसे फिल्ट्रेशन के द्वारा, छनन विधि के द्वारा ही पृथक कर सकते हैं। यदि इसकी पारदर्शिता की बात करें तो वास्तविक विलयन पारदर्शी होते हैं, कोलाइडी विलयन अपारदर्शी होते हैं और निलंबन पारभासी होते हैं। और यदि इसके टिंडल प्रभाव की बात करें तो वास्तविक विलयन टिंडल प्रभाव, वास्तविक विलयन में कोई भी टिंडल प्रभाव नहीं दिखते। कोलाइडी विलयन टिंडल प्रभाव दिखाई देते हैं और निलंबन इसमें टिंडल प्रभाव दिखाई और नहीं भी दिखाई देते, अर्थात इसमें दोनों अवस्थाएँ होती हैं। कभी-कभी तो निलंबन में टिंडल प्रभाव दिखाई देता है, परंतु कभी-कभी टिंडल प्रभाव नहीं दिखाई देता है। और यदि हम इसके विलयन की बात करें तो तो विलयन के कण को वास्तविक विलयन के कण छन्ना कागज़ से भी पार निकल जाते हैं, अर्थात इसे फिल्टर पेपर के द्वारा भी यह छन जाता है। यदि हम कोलाइडी विलयन की बात करें तो कोलाइड विलयन के कण कागज़ से गुजर जाते हैं और यदि निलंबन की बात करें तो निलंबन के कण छन्ना कागज़ द्वारा पार नहीं निकल सकते। यदि वास्तविक विलयन के लिए हम एग्जाम्पल की बात करें तो पानी में चीनी और कोलॉइडी विलयन की बात करें दूध और रक्त, और निलंबन की बात करें तो इसमें रेत और बालू हम ऐड कर सकते हैं। तो इस प्रकार हम कुछ और सामान्य उदाहरण भी देख सकते हैं विलयन के, जैसे कि आपको इसमें दिखाई दे रहा होगा कोलॉइडी विलयन के कुछ उदाहरण, परिक्षिप्त प्रवस्था, परिक्षेप्य माध्यम और एग्जाम्पल। देखिए द्रव का गैस में परिवर्तित होना और ये जैसे कि एरोसोल इसका एग्जाम्पल, धुंध बादल। दूसरा ठोस का गैस में परिवर्तन होना, एरोसोल अवस्था जैसे धुआं। तो इसी प्रकार हम इसकी और चीज़ें भी आपको दिखाई दे रही होंगी, आप इसे देख सकते हैं। गैस में गैस कोलाइडी विलयन नहीं है, यह मिश्रण है, हमें पता होना चाहिए, तो गैसीय स्टेज में हम इसे नहीं करेंगे उतना फॉलो। और यदि विलयन की सांद्रता की बात करें तो विलयन की सांद्रता के लिए हम दो नियम फॉलो करते हैं। एक तो विलयन में द्रव्यमान प्रतिशतता द्वारा हम द्रव्यमान ज्ञात करते हैं विलयन का, और दूसरा विलयन के आयतन प्रतिशतता द्वारा द्रव्यमान ज्ञात करते हैं। विलयन के द्रव्यमान प्रतिशतता द्वारा द्रव्यमान ज्ञात करने के लिए विलेय ये फॉर्मूला फॉलो किया जाता है, विलेय का द्रव्यमान बट्टा विलयन का द्रव्यमान गुणा सौ। और वहीं आपको दूसरा दिखाई दे रहा होगा कि विलयन के आयतन प्रतिशतता द्वारा द्रव्यमान, इसके लिए हम विलेय का द्रव्यमान बट्टा विलयन का आयतन गुणा सौ ज्ञात के द्वारा हम ज्ञात कर सकते हैं। तो इस प्रकार इस टॉपिक में आज के लिए इतना ही। So thank you so much for watching SONA Educational channel.